नमस्कार दोस्तों, और आपका बेहद स्वागत है मेरे YouTube चैनल HardTalk पर। सो, दोस्तों, पहले तो मैं आपसे माफ़ी मांगूंगा कि काफ़ी गैप के बाद मैं अपना एक नया वीडियो लेकर आया हूं। और जैसा कि आप जानते हो, मेरे चैनल पे हम लोग current affairs, geopolitics, geo strategy पर डिस्कस करते हैं। हम अपने नए गेस्ट को भी लेकर आते हैं, उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी आपके सामने रखते हैं। तो मैं बहुत ही जल्दी एक नए गेस्ट के साथ आऊँगा और हम एक नए टॉपिक पर उनके साथ डिस्कशन करेंगे। सो, दोस्तों, मैं एक नया इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट अभी हाल में ही आया है, जो कि है चाइना के जो प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग, उनका यूएस का दौरा। तो मैं पाँच मिनट उसके बारे में आपसे बात करना चाहूँगा। और जैसा कि आपको पता है, शी जिनपिंग का दौरा हुआ है एपेक का जो समिट चल रहा था उसके साइड लाइन पे सैन फ्रांसिस्को में ये मिले हैं प्रेसिडेंट जो बाइडेन से, और तीन मेन एग्रीमेंट पे दोनों कंट्री, दोनों मुल्क एग्री हुए हैं। सबसे पहला है फेंटानिल, सेकंड है जो कम्युनिकेशन था, मिलिट्री कम्युनिकेशन, उसको रिवाइव करना, रिस्टोर करना, और जो तीसरा है वो एआई। और अगर आप देखेंगे कहीं ना कहीं इसमें यूएस की तरफ से ज़्यादा रिक्वेस्ट करी गई थी इस मीटिंग को करने के लिए, क्योंकि सबसे पहला फेंटानिल का जो अमेरिका काफ़ी टाइम से पुश कर रहा था। बेसिकली फेंटानिल एक सिंथेटिक ड्रग है जो अमेरिका में काफ़ी स्मगलिंग करी जाती है और चाइना इसका मेन सोर्स है। तो चाइना एग्री हुआ है इसे कर्ब करने के लिए, इस पर सैंक्शन लगाने के लिए और इसको थोड़ा सा नकेल कसने के लिए। और सेकंड है मिलिट्री कम्युनिकेशन। सो दोस्तों, जैसा कि आपने कभी हाल फिलहाल में ही देखा होगा और पहले भी देखा होगा कि चाइना और यूएस में मिसट्रस्ट बहुत है, और कई ऐसे इंसिडेंट हुए कि जबकि चाइना की नेवी और अमेरिका की नेवी, उनके जो शिप्स हैं वो उनकी टक्कर होते होते बची है। तो उसको देखते हुए अमेरिका ने इसको चाइना को रिक्वेस्ट करी कि हम एक मिलिट्री कम्युनिकेशन फिर से इस्टेब्लिश करें और हम हॉटलाइन पे बात कर सकते हैं, हम बता सकते हैं कि हमारे शिप्स किस पोजीशन पे हैं, सो कि गोइंग फॉरवर्ड फ्यूचर में उस चीज़ से बचा जा सके, कोई एक्सीडेंट ना हो, जान माल की हानि ना हो। और जो तीसरा इनका एग्रीमेंट हुआ है वो एआई को लेकर है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। जैसे कि आप देखते हैं हर जगह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज़ हो रहा है और कहीं ना कहीं चाइना एआई में अमेरिका से धीरे धीरे काफ़ी आगे निकल रहा है। सो दोस्तों, इसके इन तीनों पे मेरा एनालिसिस ये है कि हर नेशन हर नेशन अपना इंटरेस्ट देखता है।
सो, अमेरिका का भी नेशनल इंटरेस्ट यही है, वो चाइना के साथ डायरेक्ट पंगा तो लेता नहीं है, वो कभी फिलीपींस को आगे कर देगा, कभी India को आगे कर देगा, वो उसका यही है। लेकिन वो साइड बाय साइड जो उसके अपने इंटरेस्ट हैं वो उनके साथ नेगोशिएट करता रहता है। फेंटानिल, फेंटानिल एक ड्रग्स है, आप जानते हैं, एक सिंथेटिक ड्रग्स है, एक पाउडर के फॉर्म में होती है जो कि स्मगलिंग करी जाती है चाइना से मैक्सिको, मैक्सिको से अमेरिका। तो यूएस काफ़ी टाइम से इस पे बैन लगाने की बात कर रहा था चाइना से, और अब इस एग्रीमेंट में यही आया है कि चाइना इस पर एक्शन लेगा। सेकंड, मिलिट्री कम्युनिकेशन, जैसे कि मैंने आपको बताया, शिप्स कई बार कोलाइड होते होते बचे थे, उसमें भी अमेरिका ने रिक्वेस्ट करी है, चाइना ने माना है। और तीसरा एआई। सो दोस्तों, अब चाइना अमेरिका से क्या मांग करेगा, क्योंकि इंटरनेशनल Diplomacy गिव एंड take की ही होती है। आपने कुछ चीज़ें दी हैं, रिलैक्सेशन दिया है, सो बदले में आप भी एक्सपेक्ट करेंगे कि आपको इन रिटर्न कुछ मिले। तो इन रिटर्न जो मिलना है वो दो चीज़ मैं आपको ये बता सकता हूँ। अमेरिका ने काफ़ी सैंक्शन लगा रखे थे चाइनीज़ कंपनी पर, तो उन चाइनीज़ कंपनी पे सैंक्शन हटाने को चाइना कहेगा। सेकंड है ताइवान पे जो अमेरिका का स्टैंड है, अगर आप देखेंगे वन चाइना को, वन चाइना पॉलिसी को सपोर्ट करता है, लेकिन एक्शन अमेरिका का डिफरेंट है। तो चाइना चाहेगा कि उस एक्शन को भी वैसा ही करा जाए जो कि अमेरिका की वन चाइना पॉलिसी है। चाइना ने बोला है यूएस को कि ताइवान को पुश किया जाए रीयूनिफिकेशन के लिए, जो कि पीसफुल मैनर में हो। तो अब देखना बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि अमेरिका इस रिटर्न को कैसे लौटाएगा। हालांकि आप जानते हो अफगानिस्तान से निकलने के बाद जिस तरीके से अमेरिका अफगानिस्तान से निकला था, अमेरिका का स्टेचर थोड़ा सा कम हुआ था और चाइना ने उस गैप को फिल करने की काफ़ी कोशिश करी है। लेकिन अमेरिका अभी भी मिलिट्री पावर है, अभी भी उसका रुबाब है, अभी भी अंकल सैम पुलिस इंस्पेक्टर की भूमिका में काम कर रहे हैं और चाइना इकोनॉमिकल सुपर पावर है। सो देखना बड़ा इंटरेस्टिंग होगा चाइना और अमेरिका आगे जाकर उनका कितना कहाँ तक जाते हैं।
मीटिंग हुई है शी जिनपिंग और बाइडन की, ये ओवर the night नहीं हुई। इसके लिए अगर आपने देखा होगा, जो यूएस के फॉरेन सेक्रेटरी हैं उन्होंने चाइना विज़िट किया था और रिपीटेडली उन्होंने रिक्वेस्ट करी थी कि एक बार मतलब आप आएँ, कम्युनिकेशन चैनल्स को ओपन करते हैं। फेंटानिल पे उन्होंने रिक्वेस्ट करी कि हम बात करते हैं। तो कहीं ना कहीं से मुझे ऐसा लगता है कि इसमें यूएस की पोजीशन वीक है। चाइना ने अपने पत्ते कार्ड बहुत अच्छे तरीके से प्ले करे हैं और ओवरऑल चाइना विनर हुआ है इस डिस्कशन में, इस Bilateral एग्रीमेंट जो भी यूएस के साथ हुए हैं। और अब मेरा एनालिसिस ये कहता है कि चाइना यूएस को पुश करेगा कि अगर वो going forward in coming years Taiwan को इन्वेड करता है तो यूएस की तरफ से कोई मेजर एस्केलेशन ना हो, क्योंकि दोनों की विन विन सिचुएशन है। हालांकि चाइना एक बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब है, यूएस में 90% जितने भी यूएस के स्टोर्स हैं उसमें मैक्सिमम मेड इन चाइना का सामान होता है, लेकिन दोनों में मिसट्रस्ट भी काफ़ी है। अभी आपने हाल ही में देखा होगा स्पाई बैलून को हिट किया था अमेरिका ने, तो उसके बाद ये सब डेवलपमेंट एग्रीमेंट बड़ा अनएक्सपेक्टेड है। और हालांकि आप देखें तो 2024 में इलेक्शन है और अ, कुछ कह नहीं सकते कहाँ पे ये जाएगा, क्या मिस्टर बाइडेन बैक करेंगे या जैसे कि आप देखते हो रिपब्लिक की तरफ से डिसेंटिस हैं, विवेक रामास्वामी, निकी हेली, कोई भी आ सकता है, तो उसके बाद क्या पॉलिसी होगी यू नेवर नो। तो बहुत इंटरेस्टिंग है और अ, मुझे ऐसा लगता है कि अमेरिका की इसमें वीक पोजीशन है। सो दोस्तों, आप क्या कहना चाहेंगे प्लीज़ कमेंट में लिखकर मुझे बताएं, और ऐसा कोई स्पेसिफिक टॉपिक जिस पे आप चाहते हो कि मैं उस पे किसी गेस्ट को लेके आऊं या मैं अपने विचार आपके सामने प्रस्तुत करूं, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। और मैं बेहद जल्दी एक नए गेस्ट के साथ आऊँगा और आपके साथ हम डिस्कस करेंगे एक नए टॉपिक पे और नए एक Current Affairs पर। So till then thank you very much. नमस्कार।